गुद्मॉर्णी शर्मा जीव बताइए कौन से स्टॉक आपको अच्छा लग रहा है मोजदस तरोपर निवेश के लिए और क्यों निवेश करना चाहिए उस टॉक में गुद्मॉर्णी और मैं सबस्ता हूँ कि यह सही समय है कि हम कुछ पुराने स्टॉक वापस रिविव कर लें तो आज मेरी पिक में जो है एक पुराना स्टॉक यह जो पहले मैंने उपर में रिक्मेंट किया हुआ था और यह है सेटको अटोमेटिव सेटको अटोमेटिव ज साथ ही साथ रिक्लेस्मेंट मार्केट में भी यह ढुमिनेंट प्लेयर है क्लेच असिंबली के लिए कॉमरिशिल वेहिकल की और एक्सपोर्ट भी इसका जो है यूएस मारकेट में जब वो थी जिसी पिकप हो रहा है क्योंकि वहाँ भी जो है ट्रक सेल्स बढ़ रही है ड साथ पिछले साल इन्होंने बैकवर्ड इंटिग्रेशन किया था लावा कास्टिंग करके कास्टिंग यूनिट लगाई थी अपने क्लच असम्बली को बनाने के लिए कास्टिंग की वह भी जो है वहां पर यूटलाइजेशन लेवल साथ ही साथ बढ़ रहे हैं इसलिए वह बहुत ही अट्रेक्टिव लग रहा है मैं समझता हूँ मतलब वैसे तो कहने को शेर बजा रहा है जहां कुछ नहीं कह सकते पहले जिस लेवल पर हमने लिया वहां से भी मुझे नहीं लगता कि नीचे जाएगा लेकिन यहां से तो अब हरगीज नहीं लगता कि और नीचे अब जाएगा जो डाउन फाल आया है वो इसका मार्केट के करणा है ना कि इसके कोई फंडामेंटल्स के करणा कुल तो यह है स्टॉक और आज तो देखे आपके बोलते बोलते है स्टॉक 6% 7% मजबूत हो चुका है सेट को ओटो चालिस रुपे के दाम पर डीडी शर्मा साब की राये पहले अगर आपने खरीदा है तो डेफिनेटली एवरेज कर लिजी कोई चिंता की बात नहीं और इस बीच निफ्टी ने दिन का हाई बनाया है साथ में इन्वेस्टमेंट कोल बिगुल बजा जें ओके दस की कवाई कुनाल जी और बंसल जी करवाएंगे अनिल जी स्टॉक है ट्यूब इन्वेस्टमेंट जिसको पहले भी हमने इसी में दिया था और स्टॉक इस कार्नेट में भी बिल्कुल नहीं कर रहा है और तब भी ये बोला था कि स्टॉक अगर नीचे में मिलता है आपको 270-275 के राउंड तो बाई करके चलना चाहिए जिन्होंने लिया है वो डेफिनेटली होल्ड करें और नहीं खरिदारी का भी स्टॉक केंडिट जिन्होंने नहीं खरिदाया उनको भी खरिदना चाहिए और एक बार ये स्टॉक कॉंसलिडेट हो रहा है एक बार ये 300 रुपे की उपर निकलेगा तो बड़ा अप मूव टूवर्स 350-360 तक का देखने को मिलेगा तीन से चार मीने का नजरिया बना के ट्यूब इंवेस्टमेंट में खरिदारी की राया है ओवर टू कॉनाल जी फॉर फंडामेंटल एंड टेकनिकल अपडेट देखे एक चार्ट स्टॉक्चर बहुत ही दमदार है इसमें एक पैटन बन रहा है जिसको कप विद हैंडल पैटन कहते हैं इंडल पूरा तयार हो चुका है और ब्रेकाउट का इसमें इंतजार है ब्रेकाउट 296 रुपे के उपर आएगा और जिस तरह का स्टॉक्चर यहां पर है मुझे लगता है कि 350-360 रुपे के लेवल्स भी आपको इस काउंटर में आता हुए दिख सकते हैं और जैसे राकेजी ने कहा है यह आउट परफॉर्मिंग स्टॉक है बजार की गिरावट में भी गिरा नहीं तो यह इसकी स्ट्रेंथ का सूचा के और स्टॉप लोस थोड़ा बड़ा रखें 270 के आस पास रखना हुए 270 का स्टॉप लोस, 360 का टार्गेट, 320 पहला, 320 और 360 तीन चार मेने के चलिए, यह है इन्वेस्मेंट कॉल, लेकिन इन्वेस्मेंट कॉल में भी स्टॉप लोस ज़रूर रख लें, डीरी शर्मा साब का स्टॉक है तो कोई दिक्कत नहीं, वो फंडामेंटल राए, इनकी टे जिन साब, बताईए सर, देखिया अनिल जी मैंने शुरुआत में एक स्टॉक दिया था, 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 यह स्टॉक मैंने काफी बढ़ दे दिया है चैनल पे, बट फिर भी मुझे ऐसा लगता है कि इन टाइप के माहॉल में जो सेफ स्टॉक है, लो बीटा स्टॉक है, बह में ग्रोथ भी एक कंपनी जबरदस्त दे रही है, और पर्टिक्लर लिए सेग्मेंट जो है, डाइग्नोस्टिक सेंटर्स वाला सेग्मेंट अच्छा लगता है, और ये कंपनी अपने ही एक अंदाज में ये काम करती है, और प्राइसिंग को लेकर जैसे कि इंडियन पब इनिक वाली सेलिंग बाकी अच्छे-च्छे मदब TCS और Reliance और ये बड़े-बड़े दिगजों में आई है, बड़ यहां पर नहीं आई है, तो ये कहीना कही रेजिलियन्स दिखा रहा है, मुझे ऐसा लगता कि इस स्टॉक में बिल्कुल बने रहना चाहिए, और तो सरसट पर ये कर रहा है ट्रेड, लेकिन कुछ और स्टॉक हैं चुनिंदा जहां पर अच्छी तेजी बन रही है, उसमें एक है बॉम्बे बर्मा ट्रेडिंग कॉर्परेशन का पिछले कुछ मिंटों के दौरान अच्छी तेजी स्टॉक में अमर्ज हुई है, वॉलिम एक स्टॉप लॉस रखना चाहिए, और मुझे लगता है कि इसको होल्ड करें तो उसमें 1400 तक का पुल बैक तो निश्चित आता हुआ दिखेगा, मेरी राये में यहाँ पर रिस्क रिबाट बहुत फिवरेबल है, बाय करने के राये खरीदने के सलाह हैं इस तरो पर बॉम्बे बर्मा, लेकिन एक और स्टॉक या इंडेक्स जहां पर पोजिशन आप बना सकते हैं, कौन सा है जानेंगे और रुप करेंगे, चलते चलते स्टॉक यानि अभी तो पार्टी शुरू हुई है स्टॉक है या इंडेक्स? स्टॉक है और वह है हिंडाल को और हिंडाल को में है शॉट करने की राये स्टॉक या इंडेक्स चार परसंट कमज़ूर है और यहां पर एक सेफ ट्रेड है शॉर्ट साइट पर लिया जा सकता है बहुत चोटा स्टॉप नोस लगाना है आपको फ्यूचर्स में दोस्तो बतीस रुपए का वह इसलिए ता कि यहां पर एक सेफ ट्रेड है शॉर्ट कि रिस्कम रहें लोगों की और मुझे लगता है दोसो चोबिस दोसो पच्छिस तक आसानी से हिंडाल को मिल सकता है एक और जो ग्लोबल मार्केट में में कम्सिंगा नाम मुझे ध्यान नहीं आरा बड़ा थोड़ा टीपिकल सा एन पे है बड़ा टीपिकल सा नाम है वही उसने अपना प्रोडक्शन शुरू कर दिया और से वह पचास परसइंट प्रोडक्शन पर वह कम्स जब FIS को अगर किसी को बेचना तो वो इन स्टॉक्स को छोड़ नहीं रहें जब वो रिलाइंस और TCS बेच सकते हैं जहां प्रोफिट है तो मेटल स्टॉक्स में और फ्रेंक्ली मैं आपको बता हूँ आज वेदानता शोट कॉल देने के पिछे लोजिक भी यही था कि जहां पर कहीं भी जहां सेलिंग आने के आशेंका हो तो मुझे लगता है उस केटेगरी में हिंडाल को भी फिट बेढ़ता है तो हिंडाल को मैं एक शोट को लिया जा सकता है और 226 मेरा मेरा स्टॉप लोस तो 232 का है और चाहें तो कुणाल जी आप ज़रा है स्टॉप लोस टार पास पास रखना होगा इस फूचर का में लिए और चूंकि या तो आपके 2000 बनते जाएं नहीं है तो तो पार्टी वाला है तो 2000 नहीं है इसमें तो इन नहीं मिल्कुल फिर आप अपने टार्गेट के लिए होल्ड करीबे 232 या 233 का जो आपको सुटेबल लगे स्टॉप स्टॉप लगा लिजे और मार्केट वोलटाइल आप अपनी कोस्ट का लगाना चाहें तो अभी कोई दिक्कत नहीं है स्टॉप लगा कर शॉट करें 226-224 के टार्गेट के लिए तो अभी तो पार्टी शुट यहीं नहीं है आर्दियान है आपने लिके हिंदाल को इन फा वापस यह खबरे आ रहे हैं कि उनको कुछ पर्मिशन मिल गई है और 50% कपैसिट पर हो गए है वह बड़ा ट्रिगर है जिसके वज़े से इस टॉक वापस रिकावर हो है इस बीच रिकाफ़ वोलटाइल लिटी दिखे है यह बैंक दिखिए कि अपनी उप्री स्टोरों से बिल्कुल तो सील तो लगाना बनती है इसी में 1085 का दूसरा टारगेट रे शायद था मेरे खिए 1085 का हाई बहुत ही दमदार को तो यह रिलाइंस इंडस्ट्री जो कि अब दन की उपरी सरुपर कर रहा है कारोबार लेकिन कुछ और चुनिंदा श्याज़ें एक बाद दे कुणाल जी अपना व्यू दीजिए आरेसी पर 103 पर कर रहा है कारोबार लेकिन चार्ट में किसी तरह का कोई सुधार नहीं है मुझे नहीं लगता आरेसी इंस तरों पर लेना चाहिए जब तक 120 के उपर यह निकलना जाए टिकना जाए तब तक इसका स्ट्रक्चर सुथरे नहीं है ऊपर में बेच रहा है यह चीज बहत साफ है साफ साफ दिखी रहा है एक और स्टोक है जहां पर रिकवरी आती वी जिख रही है और वह है आईशेर मोटर्स का 21,500 आज का हाई बहुत बढ़िया दिख रहा है बंसल जी 22,222 तू-टू-टू-टू-टू-टू- और विशिंग की राए नहीं रहेगी कियूंकि आटो-स्टू-टू-क के अंदर ना एक नेगाटिव रूजहन दिख रहा है जैसे शो की शूरुआत में कॉनाल जी ने TVS मोटर पर एक फ्रेश सेल कॉल दिया था ऑगर ना टाहीं टेक्निकली पैटन अनिल जी डिस्टूर् बिल्कुल देखे आज रेटे बढ़ना और क्रूड ओईल का बढ़ना ये वैसे सेग्मेंट के लिए पॉजिटिव नहीं है और मेटल्स की प्राइज़ भी स्ट्रॉंग थी और फिर भी अगर डिसकाउंट देते तो सर्टेनली बैलेंशीट पे इनके मार्जिन्स पे काफी इंपक्ट पड़ेगा बट फिर भी मुझे ऐसा लगता है कि मैं अगर सारे स्टॉक्स में अगर चुनना चाहूं तो मैं हीरो मोटो कॉप के साथ ज़्यादा कमफर्टेबल हूँ मुझे आईशर महंगा लगता है टीवी एस कि आज बहुत सही राय दी वह भी महंगा लगता है वैल्वेशन की लिहाद से तो बाकी अभी फ्रेश राय नहीं दे रहा हूं मैं सेक्टर पर थोड़ा सा मैं वेट करूंगा और राइट लेवल्स आएंगे माहौल सही होगा तब फ्रेश बाइंग की राय देंगे बाकी एक बार जिन्नों ने ले रखा वो होल्ड करके रख सकते हैं बागी ओवरॉल फ्रेश बाइंग और बाय ओन डिक्लाइंस की राय अभी नहीं है अखरे एक मिनिट है दिपाली एक स्टॉक और जिसमें अभी तो पार्टी शुरू हुए वह हमें कर लेना चाहिए ठीक है तो रूप कर लेते हैं इसी सेग्मेंट का एक बाब फर सब्सक्राइब अगर बाजार रिकवर होता तो कौन सी इन बेप सी कॉलिटी वाली जो पहले रिकवर हो सकती है तो जहां कर्रेक्शन भी ठीक हो है उनमें एक एमनेम फाइनेस हो सकता है यह स्टॉक जहां पर रिकवरी आपको देखने को मिलें तीन सो असी पर इसफ़क्र फ्यूजर तो प ट्रेड कर रहा है चार परसेंट ओपन इंटर्स बढ़ा है इस स्टॉक का और हालांकि कुनाल जी को बहुत मुश्किल होगी बायकोल देने में लेकिन कुनाल जी सिफ इंट्राडे के लिए स्टिक स्टॉप लोस के साथ छोटा स्टॉप लोस चोटा टारगेट यह चाहिए इसमें एक चीज़ और भी ध्यान रख सकते हैं कि अगर निफ्टी दस तीन सो के नीचे ट्रेड करना शुरू करें या बैंक निफ्टी आज का जो हाई है चोबिस चार सो तैयलिस उसके नीचे ट्रेड करना शुरू करें तो आप फिर M&M के स्टॉप लोस का भी इंतिजार करते हैं उससे पहले ही निकल जाए यविकि मार्केट को भी आपको साथ में नेकल रहा है यह कौल सब्जक्ट तु मार्केट है अगर अच्छ हुआ तो ये स्टूप और आप देखे मार्केश मार्केश में 50-50 पोइंट की स्विंग कि बैंक निफ्टी में फचीस पोइंट कि स्विंग निफ्टी में इतनी जोर से आ रही है कि आप देख सकते हैं तो ऐसे में एमनेम फाइनस तीन सो पचासी तीन सो अठासी टारगेट तीन सो पचातर का स्ट्रोक रॉस तो यह दो स्ट्रोक हैं आज आपके लिए अभी तो पार्टी में एक तो हिंडाल को शॉर्ट स कोई इंट्रेस्टिंग कारोबार है आगे कभी लेकिन इश्यों में इतने